जैसे कि आपको विदित है, पूर्व में हमने जो सेशन लिया था उसमें हमने बात की थी अनंत लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार के निकट विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी। गॉस का प्रमेय को प्रयोग करते हुए हमने अनंत लंबाई के आवेशित सीधे तार के निकट विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात की थी और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान E बराबर lambda upon two pi epsilon naught R आया था। ठीक है, जहां पर हमने आपको ये बताया था कि रेखीय आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता रेखीय आवेश से बिंदु आर दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होती है और इसकी जो दिशा होती है वो रेखीय आवेश के लंबवत बाहर की ओर होती है। आज हम बात करेंगे अनंत विस्तार की समतल आवेशित अचालक चादर के निकट विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी intensity of electric field near an infinite plane charge non conducting sheet. अब हम यहां पर मान लेते हैं कि हमारे पास मान लीजिए कोई आवेश Q किसी पृष्ठ के क्षेत्रफल पर समान रूप से वितरित है, तो उस पृष्ठ के प्रति एकांक क्षेत्रफल पर विद्यमान आवेश को पृष्ठ आवेश घनत्व, जिसे सिग्मा से यहां पर प्रदर्शित करते हैं, उसे मानने पर हमारे पास जो पृष्ठ घनत्व होगा वो क्या होगा, सिग्मा बराबर Q बटे A। अब हम मान लेते हैं कि एक अनंत विस्तार का एक धन आवेशित अचालक समतल सीट एक तल पर आवेश का पृष्ठ घनत्व सिग्मा है। तो यहां पर इस सीट पर जो आवेश एक समतल चादर पर समान रूप से वितरित है उसको हम यहां पर ऐसा मान लेते हैं कि एक बिंदु P यहां पर ले लेते हैं और कि मान लीजिए यह P बिंदु R दूरी जो है चालक से R दूरी पर है। तो यहां पर हम हमें ज्ञात करना है कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इस सीट के कारण कितनी होगी। तो अनंत विस्तार की जो ये धनावेशित अचालक चादर है, इससे R दूरी पर जो बिंदु P है वहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी, उसके लिए हम यहां पर मान लेते हैं कि इस सीट के आसपास एक गॉसियन पृष्ठ है जो सिलेंड्रिकल दिखती है, बेलन आकार की दिखती है, जिसके समतल सिरे के चादर के समांतर हैं और बिंदु P तथा P dash से होकर गुजर रहे हैं। तो यहां पर मान लेते हैं कि मान लीजिए यहां पर बेलन के सिरे का क्षेत्रफल A है। अब क्योंकि जो ये सीट हमने यहां पे ली है इसका विस्तार अनंत है, अतः चादर के समीप दोनों बिंदुओं पर विद्युत क्षेत्र E का जो परिणाम होगा वो बराबर होगा।
यानी यदि चादर धनावेशित है तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो विद्युत क्षेत्र होगा वो गॉसियन जो सरफेस यहाँ पर हमारी बनी है उस गॉसियन बेलन के समतल सिरों के लंबवत तथा वक्रीय पृष्ठ के समांतर है। अतः बेलन के दोनों सिरों से होकर गुजरने वाला जो फ्लक्स होगा वो विद्युत फ्लक्स कितना होगा, फाई बराबर integral of E D A एक साइड में प्लस दूसरी साइड में इंटीग्रल ऑफ ई डी ए, क्योंकि दोनों तरफ समान है तो दोनों तरफ अगर ये समान है तो यहाँ पर अगर हम कह लें डी ए एक समतल के सिरों का क्षेत्रफल वेक्टर है तो ये ई डॉट डी ए बराबर ई डी ए और दोनों तरफ ये अगर जोड़ देंगे तो ई ए प्लस ई ए बराबर टू ई ए हो जाएगा। यानी गॉसीय बेलन के वक्रीय पृष्ठ से होकर गुजरने वाला जो विद्युत फ्लक्स है उसको शून्य मान लेंगे, और क्योंकि इस पृष्ठ पर सभी जगह ई और डी ए परस्पर लंबवत है इसलिए जो सिर्फ हमारे पास फ्लक्स बचेगा वो क्या होगा, फाई बराबर टू ई ए। अब हम ये भी जानते हैं गॉस के प्रमेय से कि जो विद्युत फ्लक्स होता है वो किसके बराबर होता है, total charge enclose in the surface divided by epsilon naught. यानी जहाँ पर जो आवेश है वो गॉसियन सरफेस पे इनक्लोज्ड टोटल आवेश है। तो यहाँ पर हम इस मान को यूज करेंगे और हमने शुरू में ये भी देखा कि जो Q है वो किसके बराबर होता है, सिग्मा A के, यानी सिग्मा बराबर यानी आवेश घनत्व बराबर Q बटे A। तो यहाँ पर Q और फाई का मान हम एक साथ यहाँ पर अगर यूज करेंगे या यहाँ पर अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो फाई बराबर हो गया सिग्मा A बटे एप्सिलॉन not. और अभी हमने ऊपर याद किया था कि जो यहाँ पर फ्लक्स होगा, वैद्युत फ्लक्स होगा, जो बेलन के सिरों से होकर जाने वाला फ्लक्स होगा वो टू ई ए के बराबर होगा। तो यहाँ पर हम फाई का मान रख लेते हैं तो वो क्या हो जाएगा, टू ई ए बराबर sigma A upon epsilon naught. तो यहाँ से हमारा ए से ए कैंसिल हो जाएगा और ई बराबर हो गया कितना, sigma upon two epsilon naught. तो इसका अर्थ ये हुआ कि चादर के निकट सभी बिंदुओं पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता समान होती है। इस बात को आप ध्यान देंगे कि यहाँ पर स्पष्ट है कि धनावेशित चालक जो चादर की प्लेट हमने ली है उसके समीप किसी भी बिंदु पर P और P dash जैसे हमने यहाँ पे लिया है, उस चादर के लंबवत तथा चादर से दूर जो अवे फ्रॉम the seat है वहाँ पर जो हमने क्षेत्र निकाला वो कितना आया, E बराबर sigma upon two epsilon naught. इसको हम ऐसा भी कह सकते हैं कि ये तो हमने चादर पॉजिटिव चार्ज ली थी, अगर ये नेगेटिव चार्ज होगी तब भी यहाँ पर जो ऋण आवेशित प्लेट होने की वजह से चादर के निकट विद्युत क्षेत्र की जो दिशा होगी वो चादर के लंबवत तथा कहाँ होगी, चादर की ओर होगी, यानी टुवर्ड्स द प्लेट, यानी इनसाइड होगी। आउटवर्ड प्लस होने पर होती है और माइनस इनवर्ड होने पे होती है। तो यहाँ पर हमें ये पता चल गया, इस फॉर्मूले से फॉर्मूले से भी यहाँ पर हमें पता चलता है कि जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो किसी भी चालक के लिए E बराबर sigma upon two two upon epsilon naught के बराबर होती है। इसी प्रकार से अब हम एक नया एप्लीकेशन यूज करेंगे कि किसी आवेशित चालक के ठीक बाहर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है। यानी हम यहाँ पर ज्ञात करेंगे कि किसी जो हमारे पास चार्ज कंडक्टर है उसके बाहर कितनी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि हमारे पास एक अनंत विस्तार की एक कोई मोटी एक धनावेशित समतल चालक प्लेट है और यह जो समतल चालक प्लेट है इसको हम यहाँ पर निर्वात में रख लेते हैं, यानी जहाँ पर हम एप्सिलॉन not क्या मान लेते हैं, वहाँ की जो वैद्युत परमिटिविटी है वहाँ पर प्लेट को दिया गया जो संपूर्ण आवेश यहाँ पर है उसके दोनों पृष्ठों पर, यानी उसकी दोनों पृष्ठों पर, पृष्ठ एक और पृष्ठ दो पर एक समान रूप से आवेशित अगर वितरित किया जाए तो प्लेट के भीतर वैद्युत क्षेत्र शून्य होगा, जबकि प्लेट के बाहरी पृष्ठों पर वैद्युत क्षेत्र का मान जो हम ज्ञात करेंगे वो कितना होगा, वैद्युत क्षेत्र के प्लेटों के पृष्ठों के लंबवत अगर हम उसे ज्ञात करें और हम यहाँ पर जैसे कि हमने पीछे भी माना था, यहाँ पर आवेश घनत्व तो मान लें सिग्मा, ठीक है, तो हम यहाँ पर ज्ञात करेंगे कि कितना विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यहाँ पर आएगी आवेशित चालक के ठीक बाहर। तो जैसे कि हमें चित्र में दिख रहा है कि एक चालक प्लेट है, इसके एक और एक बिंदु P लिया जिस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हम ज्ञात कर रहे हैं। अब यहाँ पर हम कह रहे हैं कि प्लेट के भीतर चार्ज नहीं है, बाहर जो है चार्ज की वजह से हमें विद्युत क्षेत्र निकालना है। तो यहाँ पर इसकी दो सतह हो गई, दो समतल पृष्ठ हो गए, एक और दो, और इनकी वजह से, दोनों पृष्ठों की वजह से बिंदु P पर हम क्या निकालेंगे, क्षेत्र की तीव्रता।
तो जैसे कि हमने पीछे भी सूत्र निकाला था, एक पृष्ठ की वजह से जो हमारा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आई थी वो क्या आई थी, E बराबर sigma upon two epsilon naught. यानी पीछे का जो हमारा फॉर्मूला हमने निकाला था उसमें ये सूत्र निकला था कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो सीट है उसके बाहर कितना होता है, वो आया था E बराबर sigma upon two epsilon naught. वही चीज यहाँ पर है, बिल्कुल वैसे के वैसे ही हम यहाँ पर सीधा सीधा लिख सकते हैं कि बिंदु P पर यानी चादर की वजह से एक सिरे पर जो विद्युत क्षेत्र का मान E1 है उसका मान हो गया sigma upon two epsilon naught. इसी तरह से जो दूसरे सिरे की वजह से यानी बिंदु P पर चादर के दूसरे सिरे की वजह से जो विद्युत क्षेत्र अगर E2 मान लें तो उसका मान भी उसी के समान होगा, यानी E2 बराबर sigma upon two epsilon naught. अब चूंकि E1 और E2 एक ही दिशा में है, बाहर की ओर है, तो बिंदु P पर दोनों चादरों के कारण यानी दोनों साइड के कारण विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता होगी वो हो जाएगी E बराबर E1 plus E2। तो यहाँ पर E1 और E2 के मान रख देंगे तो E बराबर E1 plus E2 का मान जो रखेंगे तो हमारे पास ये हो गया सॉल्व करके E बराबर E1 plus E2, E1 का मान sigma upon two epsilon naught और E2 का मान sigma upon two epsilon naught. तो ये हाफ हाफ मान है तो ये फुल हो जाएगा, तो ये बराबर हो गया सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. यानी आवेशित चालक के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यहां पर हो गई E बराबर सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. अतः धन आवेशित जो चालक प्लेट है इसके निकट जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आई वहां यहां पर विद्युत क्षेत्र E की जो दिशा है वो प्लेट के लंबवत तथा प्लेट से दूर की ओर यानी बाहर की ओर दिष्ट होती है। इसी तरह से अगर यहां पर हम इसको ऋणावेशित अगर मान लेते हैं तो यहां पर विद्युत क्षेत्र की दिशा प्लेट के लंबवत तथा प्लेट की ओर होती यानी इनवर्ड होती, अंदर की ओर होती। किसी भी आकृति के चालक के लिए यह स्पष्ट है कि जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो चालक के क्षेत्रफल तथा चालक से वह कितनी दूर पर हम विद्युत क्षेत्र ज्ञात कर रहे हैं उसके हिसाब से ज्ञात किया जाएगा। यानी चालक के निकट सभी बिंदुओं पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यहां पर समान होगी। तो आवेशित चालक के निकट विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आवेश के पृष्ठ घनत्व के अनुक्रमानुपाती होती है, यानी E समानुपाती किसके है, आवेश के पृष्ठ घनत्व के। यानी यहां पर यह स्पष्ट है कि यदि चालक का पृष्ठ शार्प एजेस होगा तो वहाँ पर पृष्ठ का जो घनत्व है वो अधिक होगा और पृष्ठ घनत्व अधिक होने से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान वहाँ पर उतना ही तीव्र होगा। और जहाँ पर ये पृष्ठ घनत्व तो कम होगा वहाँ पर विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है वो कम होगी। तो नाउ अब ये देख लेते हैं कि जो हमने पीछे का जो एप्लीकेशन से हमने निकाला था कि किसी भी जो हमारे पास एक आवेशित चालक था उसके बाहर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है, और वो वहाँ पर जो प्लेट ली थी वो धन आवेशित प्लेट ली थी, उसके दोनों सिरों पर जो है हमने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करके E बराबर sigma upon epsilon naught calculate किया था। अब हम यहाँ पर निकाल लेते हैं उसी एप्लीकेशन को यूज करते हुए कि समान पृष्ठ घनत्व की अगर हमारे पास धन और ऋण आवेशित समांतर प्लेटें हों तो उनके बीच और बाहर, यानी उनके अंदर और बाहर कितनी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी, यानी प्लेट ली एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, और हम यहाँ पर उनको दोनों को पैरेलल रखा हुआ है और फिर देखते हैं कि उन दो प्लेटों के अंदर और बाहर कितनी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी। तो जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं कि यहाँ पर दो बड़ी समतल अचालक प्लेट वन और टू हमने ले ली, एक पॉजिटिवली चार्ज है एक नेगेटिवली चार्ज है, और दोनों को मान लीजिए हमने समांतर रख के निर्वात की विद्युतशीलता में कंसीडर करते हुए पृष्ठ घनत्व तो उनका सिग्मा मान लिया। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सीधा सीधा कहेंगे कि इनके दोनों प्लेटों की वजह से किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अगर हमें ज्ञात करनी है तो E बराबर यहाँ पर क्या होगा, sigma upon two epsilon naught, ठीक है, E बराबर sigma upon two epsilon naught. ये हमें पता है, पीछे का फॉर्मूला की हमने सेम मदद ले ली, उसी फॉर्मूले को हमने यहाँ पर यूज कर लिया, जहाँ पर एप्सिलॉन not विद्युतशीलता है निर्वात की। अब वैद्युत क्षेत्र E की दिशा प्लेट के लंबवत प्लेट से दूर, यानी अगर हमने धन प्लेट की वजह से लिया, अथवा प्लेट की ओर अगर प्लेट ऋणावेशित होगी तो अंदर की ओर तब होगी जब वो नेगेटिवली चार्ज होगी, और धनावेशित कब होगी जब वो पॉजिटिवली चार्ज होगी। तो मान लीजिए हमारे दो प्लेटें हैं और प्लेट वन और प्लेट टू के बीच एक बिंदु P है, तो बिंदु P पर धनावेशित प्लेट के कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी वो E बराबर होगी sigma upon two epsilon naught, ये आउटवर्ड होगी। इसी प्रकार बिंदु P पर जो नेगेटिव प्लेट है उसके कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी वो E2 बराबर sigma upon two एप्सिलॉन not होगी। ये प्लेट टू की ओर होगी, ठीक है, यानी ये भी आउटवर्ड होगी। तो चूँकि E1 और E2 की दिशा यहाँ पर एक ही है, दोनों आउटवर्ड यहाँ पर है, तो इस केस में बिंदु P पर जो कुल परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी वो E बराबर E1 plus E2 होगी। दोनों को जोड़ देंगे तो E बराबर सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not होगी, यानी यहाँ पर E का मान प्लेटों के बीच बिंदु P की स्थिति में जो E का मान है वो क्या हो गया, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. अब यदि कोई बिंदु बाहर है, मान लीजिए P डैश कोई बिंदु है वो बाहर है, और तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर भी हम दोनों प्लेटों के कारण E1 और E2 अगर ज्ञात करें तो यहाँ पर जो विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता होगी इस बिंदु पर वो शून्य होगी। इसका कारण क्या है कि यहाँ पर एक जो विद्युत क्षेत्र होगा प्लेट वन की वजह से वो आउटवर्ड होगा, लेकिन प्लेट टू की वजह से वो इनवर्ड होगा। अब दोनों क्योंकि इक्वल एंड अपोजिट हो गए तो यहाँ पर E बराबर E1 minus E2 हो जाएगा, तो यहाँ पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो शून्य हो जाएगी। यानी दो विपरीत आवेशित समतल प्लेटों के बीच के स्थान पे समान वैद्युत क्षेत्र विद्यमान होता है, प्लेटों के बाहर, लेकिन वैद्युत क्षेत्र क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो यहाँ पर एक चीज ध्यान रखेंगे कि प्लेटों का आकार और उनके बीच की दूरी को अगर हम बहुत सीमित रखें, उनका हम मान चेंज ना करें, तो उस स्थिति में जो प्लेटों के अंदर है वहाँ पर विद्युत क्षेत्र का मान होगा E बराबर सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not, लेकिन बाहर क्या होगा, शून्य होगा। तो यहाँ पर हम ये ज्ञात कर सकते हैं कि किसी भी समान पृष्ठ घनत्व की पॉजिटिव और नेगेटिव दो जो प्लेट है उनके बीच विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी। तो इनवर्ड हमारे पास जो अंदर बिंदु आया उस बिंदु पर E बराबर सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not और जो बाहर आया वो शून्य आया। तो यहाँ पर ये क्लियर हुआ कि दो बड़ी विपरीत आवेशित समतल प्लेटों के बीच के स्थान पर एक समान वैद्युत क्षेत्र विद्यमान है। अब हम ज्ञात करेंगे एक समान रूप से आवेशित गोलीय कोश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, electric field intensity due to uniformly charge spherical shell. अब हम यहाँ पर एक आर त्रिज्या का एक गोलीय कोश ले लेते हैं और मान लीजिए उस पर प्लस क्यू आवेश समान रूप से वितरित है। तो हम इस कोश के बाहर और सरफेस पे और सेंटर पे यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करेंगे। तो जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं कि हमारे पास माना कि एक आवेशित कोश ओ केंद्र का गोला है जिसकी त्रिज्या स्मॉल आर हमने दिखाई है और यहाँ पर हमने एक कोस दिखाया है, तो यहाँ पर हमने एक त्रिज्या स्मॉल आर दिखाई है जो बड़े कोस के लिए है, बड़े बाहरी कक्षा के लिए है, और एक हमने अंदर का कोस लिया है, अंदर का हिस्सा लिया है, उसके लिए हमने कैपिटल आर से त्रिज्या दिखाई है। अब हम ये मान लेते हैं कि मान लीजिए कि आवेशित कोश के केंद्र ओ से स्मॉल आर दूरी पर बिंदु P है, कोई बिंदु P है जहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमें ज्ञात करनी है। तो ये हमारा यहाँ पर बाहर की ओर क्या निकलेगा, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकलेगा, यानी ये हम निकाल रहे हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता एक्सटर्नल पॉइंट पे। तो इसके लिए बिंदु P से होकर गुजरने वाला जो गॉसियन पृष्ठ होगा वो कैसा होगा, स्फेरिकल होगा। तो यहाँ पर हमारा अगर हम मान लें कि यहाँ पर भी हम कोई चार्ज डेंसिटी ले लें और उस चार्ज डेंसिटी को सिग्मा मान लें और हम ये मान लें कि निर्वात में हमने ये सरफेस को कंसीडर किया है, तो गॉसियन पृष्ठ के सभी बिंदुओं पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता समान होगी, क्योंकि त्रिज्या क्या है वो रेडियली आउटवर्ड इक्वल है। तो गॉसियन पृष्ठ पर बिंदु P के चारों ओर एक क्षेत्रफल अवयव dA पर विचार करते हुए इस अवयव पर विद्युत क्षेत्र E तथा क्षेत्रफल dA दोनों बाहर की ओर होंगे। तो यहां पर जो हमारा जो क्षेत्रफल dA हमने लिया और विद्युत क्षेत्र E लिया, तो इनके बीच का कोण हम शून्य कह देंगे। तो यहाँ पर जो फाई होगा, फ्लक्स होगा, वो डी फाई बराबर E डॉट डी ए होगा। अब क्योंकि दोनों के बीच का कोण शून्य है, दोनों समांतर जो है, हैं बाहर की ओर निकल रहे हैं, तो E डॉट डी ए और कॉस थीटा अगर हमने यहाँ पर कंसीडर कर लिया तो कॉस जीरो कॉस जीरो वन होता है, तो ये ई डी ए हो गया। तो पूरे गॉसियन पृष्ठ से होकर गुजरने वाला जो फ्लक्स होगा वो फाई बराबर ई इंटीग्रल ऑफ डी ए होगा। अब क्योंकि ई यहाँ पर कांस्टेंट है पूरे गोले के लिए, तो यहाँ पर जो क्षेत्रफल होगा वो गोले पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा वो फोर पाई आर स्क्वायर के बराबर होगा। इस एरिया के मान को हम यहाँ पर यूज कर लें और हम ये भी जानते हैं गॉस प्रमेय से कि जो फ्लक्स होता है वो क्यू अपॉन एप्सिलॉन not के बराबर होता है। तो इन दोनों फॉर्मूले को यूज करते हुए हमारे पास यहाँ पर ई का मान जो हो गया वो कितना हो गया, one upon four pi epsilon naught Q बटे आर स्क्वायर. ये आर हमने जो स्मॉल आर है वो उसके लिए कंसीडर किया है, स्मॉल आर यहाँ पर बड़ा है कैपिटल आर से। तो यहाँ पर ये आपका स्पष्ट है कि एक समान आवेशित गोलीय कोश के लिए बाह्य बिंदुओं पर जो हमारा ई होगा वो कितना होगा, one upon four pi epsilon naught Q बटे आर स्क्वायर.
ठीक, अब हम यहाँ पर इस Q का मान अगर हम रखना चाहते हैं सरफेस डेंसिटी के फॉर्म में, आवेश घनत्व के फॉर्म में, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, सीधा सीधा Q बराबर सिग्मा A होता है, यानी सिग्मा बराबर होता है Q बटे A, या हम यहाँ पर कह सकते हैं Q का मान क्या होगा, सिग्मा इंटू A। A हमारे पास कितना है, फोर पाई आर स्क्वायर, तो Q बराबर हो गया four pi r square sigma. ठीक है, तो जो पृष्ठ है, पृष्ठ पर हम देखना चाहते हैं कि किसी गो, गोलीय कोश पर जो पृष्ठीय घनत्व सिग्मा लिया उसके कारण हमारे पास यहाँ पर जो Q है उसका मान कितना है। तो अब क्योंकि यहाँ पर जो स्मॉल r है और हम जो ले रहे हैं Q को वो कैपिटल R distance पे ले रहे हैं, यानी पृष्ठ के जो हमारे पास गोला है उस गोले के बाह्य बिंदुओं के लिए हम ये कंसीडर कर रहे हैं कि जो कैपिटल आर की त्रिज्या है वहां पर आवेश समान रूप से वितरित है। तो यहां पर अब जो Q निकलेगा वो निकलेगा किसके लिए, कैपिटल आर की सतह पर, तो Q बराबर four pi r square sigma. ठीक हो गया। अब इस Q का मान हमने जो E का मान निकाला था उसमें रखेंगे, तो E बराबर हो गया sigma upon epsilon naught capital R square upon small r square. ठीक है, तो ये फॉर्मूला और हमने जो यहाँ पर वैल्यू सिग्मा की रख दी है उससे हमारे पास लगभग सेम रिलेशन आ रहा है। तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो कैपिटल आर के स्क्वायर के समानुपाती है और स्मॉल are के यहाँ पर क्या है, व्युत्क्रमानुपाती है। यानी स्पष्ट है कि जो स्मॉल are है अगर वो बढ़ता चला जाएगा, रेडियल पॉइंट जो रेडियल त्रिज्या है वो बढ़ती चली जाएगी, तो ई का मान लगातार घटता चला जाएगा। तो गोलीय पृष्ठ पर जब आर बराबर आर यानी दोनों त्रिज्याएं जब बराबर हो जाएंगी तो उस समय जो ई का मान है वो जैसे एक कंडक्टिंग शीट के लिए आया था वैसे आ जाएगा, क्योंकि हम आर बराबर आर रखेंगे तो आर जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे। ठीक है, तो वहां पर जो ई का वैल्यू आ जाएगा वो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not जैसा ही आ जाएगा, यानी वो एक ही मान हो जाएंगे। अब अंदर की ओर अगर ज्ञात करना है आंतरिक बिंदु पर, तो आंतरिक बिंदु पर यह सीधा है, हमने पहले भी पढ़ा है कि गोलीय कोश के भीतर मान लीजिए कोई पॉइंट है, उस पर जो है आवेश समान रूप से वितरित है। तो जैसे जैसे हम अंदर की ओर आएंगे तो गॉसियन पृष्ठ से होकर जो भी विद्युत फ्लक्स होगा उसका मान शून्य होगा, क्योंकि यहां पर क्या हो जाएगा, आपका जो पृष्ठ है, पृष्ठ का जो क्षेत्रफल है वो वहां पर होगा ही नहीं। तो जब गॉसियन पृष्ठ का क्षेत्रफल वहां पर है ही नहीं तो वहां पे फ्लक्स का मान शून्य होगा, अंदर है ना। तो आवेशित गोलीय कोश के भीतर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमेशा शून्य होगी।
एक समान आवेशित गोलीय कोश के कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो अंदर की ओर यानी लगभग सेंटर में जब हम आ जाएंगे तो वहां पर उसका मान शून्य हो जाएगा। तो यहाँ पर भी हमें ये पता चला कि कोश पर और बाह्य बिंदु पर यानी गोलीय कोश के बाह्य बिंदु पर और सरफेस पे ही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी। तो यहाँ पर हमें ये क्लियर हो गया कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता गोले के सेंटर पे, क्योंकि वहां स्मॉल are शून्य हो गया और कैपिटल आर और स्मॉल are बराबर हो गए तो सेंटर पे वहां पर शून्य हो गया और बाहर की ओर पृष्ठ पर ये अधिकतम होगा जो व्युत्क्रम वर्ग के नियमानुसार लगातार घटता चला जाएगा, यानी E inversely proportional to one upon R square.